हेलो दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का टॉपिक स्टडी में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के ऑनलाइन प्रैक्टिस टेस्ट में हम देखने वाले हैं हिस्ट्री के 33 ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि एग्जाम में बहुत बार पूछे जाते हैं। तो आप इस टेस्ट को पूरा एंड तक लगाइएगा और 33 में से आप कितने सही कर पाते हो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आप चाहते हैं इसी तरीके से डेली ऑनलाइन टेस्ट की वीडियो, साथ ही साथ आपको Reasoning और मैथ की वीडियो भी मिलती रहे, तो नीचे रेड कलर के बटन को दबा करके बेल आइकन को जरूर ऑन कर लीजिएगा, आपके पास डेली नोटिफिकेशन पहुँचना स्टार्ट हो जाएगा। और प्लीज़ हो सके तो टेस्ट को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों को शेयर करिएगा ताकि दूसरे स्टूडेंट की भी हेल्प हो सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आपको हर एक क्वेश्चन में पाँच से छः सेकंड दिए जाएंगे, उस पाँच से छः सेकंड में आपको उस क्वेश्चन का आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। शाहजहां ने आगरा का ताजमहल किसकी स्मृति में बनवाया, यानी कि किसकी याद में बनवाया? तो ए बी सी डी में से कौन सा ऑप्शन राइट रहेगा नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए। तो बिल्कुल सही है दोस्तों, अगर आप पहले का राइट आंसर डी लगा रहे हैं तो very good, right answer D हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू, किस मुगल बादशाह ने हिंदुओं पर जजिया नामक कर लगाया था? तो बिल्कुल सही है, दूसरे का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री, जाटों ने सर्वप्रथम किसके नेतृत्व में सोलह सौ उनहत्तर ईस्वी में औरंगजेब के विरुद्ध विरोध किया? तो बिल्कुल सही है, तीसरे का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर, गुरु ग्रंथ साहिब का संकलन किस सिख गुरु ने किया? तो बिल्कुल सही है, चौथे का राइट आंसर बी हो जाएगा। दोस्तों जो ये मैं टाइम आपको देता हूँ और एक क्वेश्चन के बीच में, ये इसलिए देता हूँ कि आप नीचे कमेंट बॉक्स में उसका option A B C D करके डाल दिया करें, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव पे आ जाते हैं और इसका राइट आंसर बी था। क्वेश्चन नंबर फाइव है, निम्न में से किस सिख गुरु ने खालसा सेना की स्थापना तथा पाहुल पर्व का प्रवर्तन किया? तो पांचवे का राइट आंसर बिल्कुल सही है दोस्तों, अगर आप ऑप्शन डी लगा रहे हैं तो very good, right answer D हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स है, सिखों के दसवें तथा अंतिम गुरु गुरु गोविंद सिंह का जन्म कहाँ हुआ था? तो कई बार आपका क्वेश्चन ये भी पूछ लिया जाता है कि दसवें गुरु कौन थे, तो ये भी याद रखिए, और कहाँ पे जन्म हुआ था वो नीचे कमेंट बॉक्स में जल्दी से बताइए। तो बिल्कुल सही है, सिक्स का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन, भारतीय इतिहास में राजा बनाने वाले के नाम से प्रसिद्ध सैयद बंधु कौन कौन थे?
तो दोस्तों बिल्कुल सही है अगर आप सातवें का राइट आंसर ऑप्शन ए लगा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर एट, किस मुगल शासक ने ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल में व्यापार करने का विशेष अधिकार प्रदान किया था? तो नीचे आपने कमेंट बॉक्स में आंसर बता दिया होगा। एट का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। दोस्तों चाहे आंसर आप गलत ही क्यों ना बताएं, बट बताया जरूर करें। क्वेश्चन नंबर नाइन है, नादिर शाह ने सत्रह सौ उनतालीस ईस्वी में किस मुगल बादशाह के कार्यकाल में दिल्ली पर आक्रमण किया था? अगर टेस्ट पसंद आ रहा है ना तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो बिल्कुल सही है, नौवे का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन, शिवाजी की राजधानी कहाँ अवस्थित थी? तो दोस्तों दसवें का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन, किस शासक की मंत्रिपरिषद को अष्ट प्रधान की संज्ञा दी गई थी? तो बिल्कुल सही है, ग्यारहवें का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है भाई। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, मराठा प्रशासन में चौथ एवं स्वदेशमुखी क्या था? तो बिल्कुल सही, अगर आप बारहवें का राइट आंसर ऑप्शन सी लगा रहे हैं तो very good right answer C हो जाएगा। ठीक है भाई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका थर्टीन, निम्न में से किस शासक ने स्वतंत्रता का वृक्ष लगाया तथा फ्रांस के जैकोबिन क्लब का सदस्य बना? तो थर्टीन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, हैदराबाद राज्य का संस्थापक कौन था? तो दोस्तों फोर्टीन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, जयपुर नगर की स्थापना किसने की? तो फिफ्टीन का जो राइट आंसर रहेगा वो ऑप्शन डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, पानीपत का तृतीय युद्ध सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में किसके मध्य लड़ा गया था? तो जल्दी से राइट आंसर बताइए, ए बी सी डी में से कौन सा रहेगा?
और 16 का राइट आंसर बिल्कुल सही आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 17, भारत में सर्वप्रथम आने वाला यूरोपीय व्यापारी कौन था? दोस्तों बस आपका थोड़ा ही क्वेश्चन और बचे हैं तो एंड तक लगाइएगा बिल्कुल टेस्ट को, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे। तो बिल्कुल सही है <clears throat> सॉरी 17 का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 18, भारत आने वाला सबसे पहला पुर्तगाली कौन था? तो 18 का राइट आंसर बिल्कुल सही, एक एक बच्चे को पता होगा। इसका आंसर देखिए जल्दी से बताइए, कमेंट बॉक्स में हर एक बच्चे का आना चाहिए। <clears throat> तो 18 का यहाँ पे राइट आंसर बिल्कुल सही अगर आप ऑप्शन डी लगा रहे हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 19, भारत में पहला पुर्तगाली गवर्नर था, कौन था पहला, सबसे पहला पुर्तगाली गवर्नर? तो बिल्कुल सही है, 19वें का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 20, डचों ने अपनी पहला कारखाना कहाँ स्थापित किया? डचों ने अपना पहला कारखाना कहाँ स्थापित किया था? तो बिल्कुल सही है, 20 का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। बहुत बार पूछा जाता है क्वेश्चन भी। क्वेश्चन नंबर 21, डचों का भारत से अंतिम पतन अंग्रेजों के साथ हुई किस लड़ाई में हुआ? ये भी बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है दोस्तों। तो राइट एक बार मतलब ट्राई किया करें, जो भी आपका सही गलत जो भी आता है बस ट्राई किया करें कि क्वेश्चन का आंसर बता के नीचे कमेंट बॉक्स में। जी बिल्कुल सही, 21 का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। Question number 22, East India Company की स्थापना कब की गई? ये भी बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है। तो 22 का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए क्वेश्चन नंबर 23, ब्रिटेन के सम्राट जेम्स प्रथम के राजदूत के रूप में जहांगीर के दरबार में आने वाला यात्री कौन था? तो बिल्कुल सही है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 23 का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। ठीक है, question number 24, East India Company को 3000 रुपये के बदले बंगाल में निःशुल्क व्यापार करने का अधिकार कब प्राप्त हुआ?
दोस्तों 24 का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 25, अंग्रेजों ने सर्वप्रथम अपनी व्यापारिक कोठी कहाँ स्थापित की? सारे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाने वाले हैं और बहुत बार पूछे जा चुके हैं। 25 का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। 26, कलकत्ता शहर की नींव किसने डाली? तो 26 का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 27, भारत में फ्रांसीसियों ने पहली फैक्ट्री कहाँ स्थापित की? तो बिल्कुल सही है, 27 का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 28, यूरोपीय व्यापारियों की प्रारंभ में किसके व्यापार में अधिक रुचि थी? दोस्तों अगर टेस्ट पसंद आ रहा है ना तो लाइक तो बनता है यार, लाइक कर दिया करें, ठीक है। एंड तक तो आपको पता चल ही जाता है ना कि कैसा टेस्ट है, क्या मुझे अच्छा लगा इसमें। 28 का राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 29 देखिए, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। यूरोपीय व्यापारियों के भारत आगमन का सही क्रम कौन सा है? यानी कि सबसे पहले कौन आया, उसके बाद फिर कौन आया, फिर उसके बाद कौन आया, उसके बाद कौन आया, ये आपको बताना है। तो यहाँ पे देखिए 29 का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। सबसे पहले पुर्तगाली आए, उसके बाद ब्रिटिश आए, फिर डच आए, फिर फ्रांस आए, फिर डेन आए, ठीक है। तो ये इनका बिल्कुल सही क्रम है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 30 बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वह पुर्तगाली कौन था जिसने गोवा पर अधिकार, अधिकार किया था? तो बिल्कुल सही है, 30 का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 31, भारत तक पहुंचने के समुद्री मार्ग की खोज की गई थी, किसके द्वारा की गई थी?
तो 31 का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। देखिए सबसे पहले पुर्तगाली ही आए थे, तो इनके द्वारा ही समुद्री मार्ग की खोज की गई थी भारत में आने के लिए। क्वेश्चन नंबर 32, प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी किसके मध्य लड़ा गया था? ये भी हजारों बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो 32 का राइट आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 33, मीर कासिम ने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से हटाकर कहाँ स्थानांतरित की थी? तो कहाँ पे स्थानांतरित की? 33 का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। दोस्तों।